रेडी इस्टार्ट शहरों महानगरों की जीवन शेली और रोज मर्रा के खान पान की वजह से अनेक बिमारियों को लेकर लंबे समय से फिक्र जताई जाती रही है लेकिन इन बिमारियों की वजहों और जड़ों को समय रहते रोकने के लिए अब तक कुछ घोशनाओं से आगे बढ़ कर कोई ठोस पहल कदमी नहीं हुई मसलन जंक या डिबबाबंद खाद्य पदार्तों के नुकसान को तो स्विकार किया जाता है लेकिन उनके दुश प्रभावों से निपटने के लिए स्कूल परिसरों में इनकी उपलब्दता प्रतीवंधित या सीमित किये जाने जैसे कुछ प्रतीकात्मक कदम उठाए जाते हैं उपचारिक कदमों का कोई बड़ा फाइदा नहीं होता है इस तरह के खानपान के अभ्यस्त हो चुके लोगों या बच्चों के लिए खुला बाजार ऐसे खाद्य पदार्तों से भरा पड़ा है जो उनके सवाद के लिए तो अच्छा होता है लेकिन लंबी अवधी में उनकी सेहत के लिए बेहद हानी कारक साबित होता है अब तक इस मसले को बहुत गंभीरता से नहीं लिया जाता रहा इसलिए चुपचाप इस तरह के खानपान के साथ साथ शरीर में मोटापा और उससे आने वाली ऐसी बिमारियां भी पलती बढ़ती रहीं जो समय के साथ एक बड़ी समश्या बन चुकी है अब नीती आयोग एक नए प्रस्ताव पर विचार कर रहा है जिसकी पीछे मकसद मोटापे से होने वाली बिमारियों की रोकथाम है लेकिन इसके लिए इस इस्तती को पैदा करने वाले कारकों का नियमन किया जाएगा प्रस्ताव में दर्ज उपायों के तहत चेनी नमक और वसा की उंची मात्रा वाले उत्पादों के विपनन और विज्यापन के साथ साथ इन से तैयार उत्पादों पर कर लगा जाएगा इसके अलावा फ्रंट आफ दे पैक लेबलिंग जैसे कदम उठाने पर भी विचार चल रहा है जिसके जरिये उब्वकताओं को अधिक चीनी नमक और वसा वाले उत्पादों को पहचानने में मदद मिलती है दर असल सरकारी शोद संस्थान नीती आयोग की 2021-22 की वारशिक रिपोर्ट में देश की आबादी के बीच मोटापे की बढ़ती समश्या को लेकर चिन्ता जताई गई है यह किसी से छिपा नहीं है कि मोटापे की वजह से आज दुनिया भर में लोगों की सेहत के सामने किस तरह की चुनोतियां खड़ी हो चुकी है यह समश्या हमारे देश में ज्यादा जटिल इसलिए है कि मोटापे को लेकर लोग समय रहते नहीं सावधान नहीं होते और इसके प्रती नकारातमक धारणा आम नहीं पाई जाती है विडमबना यह है कि संसादनों की आसान उपलब्दता के बीच हमें पता भी नहीं चलता कि हमारे खानपान में कब वैसे खाद्य उत्पाद शामिल हो जाते हैं जिनके मोल तत्व शरीर का वजन बढ़ाने के मुख्य कारक होते हैं स्टॉप